Hey guys, welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आप लोग से शेयर कर रही हूँ बिल्कुल सिंपल एंड इजी नारियल की बर्फ़ी। I hope आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक खाली पेन ली हूँ, उसमें मैं फ़र्स्ट डालूँगी बटर। आप अपने बटर अगर कम खाती हैं तो उसके अनुसार भी डाल सकती हैं, लेकिन थोड़ा सा बटर और बटर नहीं है तो आप घी भी डाल सकती हैं। उससे आपका जो नारियल बर्फ़ी है वो बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इतना मैं डाली हूँ बटर। तो बटर नहीं है तो आप इसके जगह आप घी भी डाल सकती हैं। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बॉल दूध। आप मतलब किसी भी चीज़ का आप दूध ले सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैं सेकंड बॉल डाल रही हूँ। मैं इसमें दो आपका दो बॉल यहाँ पे डाली हूँ। आप अपने किसी भी चीज़ से मेजर करके या अपने अकॉर्डिंग आप डालिएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं पाँच से सात मिनट तक इसको अच्छे से पकाऊंगी, थोड़ा सा लिक्विड टाइप का मतलब थिक करूँगी इसको। तो उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी पीसी हुई चीनी। आप उसको पीस करके एक एक बॉल मैं जिस कंटेनर से मैंने डाली थी दूध उसी अनुसार से उसी बॉल से मैं डाल रही हूँ यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो इसे ज़्यादा भी डाल सकती हैं, या फिर कम खाते हैं तो इसे कम भी डाल सकते हैं, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन 200 ग्राम पाउडर है उसमें मैं बना रही हूँ नारियल पाउडर, तो 200 ग्राम के अनुसार मैं यहाँ पे डाली हूँ। नहीं ज़्यादा मीठा होगा नहीं कम, मीडियम रहेगा। तो यहाँ पे मैं एक बॉल चीनी ऐड की हूँ। तो पीस लीजिएगा तो उसका पाउडर बना लीजिएगा मिक्सर में, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वन बॉल मिल्क पाउडर। ये ज़रूरी है मिल्क पाउडर ऐड करना। तो यहाँ पे वन बॉल, आपके पास अगर ज़्यादा मतलब ऐसे ही ज़्यादा अगर मतलब थोड़ा सा थिक टाइप में आप खाना सकती हैं तो डेढ़ भी डाल सकती हैं, लेकिन मैं अपने अकॉर्डिंग बना रही हूँ। तो आप इसी अनुसार बनाइएगा तो बहुत ही अच्छा बनेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब फाइनली देखिएगा कितना अच्छा बनता है। तो एक बॉल मैं डाल रही हूँ यहाँ पे चीनी और एक ball milk powder. Milk powder powder easily आपको ग्रॉसरी शॉप में मिल जाएगा, किसी में किराना स्टोर में या ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा। अगर चाहूँगी तो मैं लिंक दे दूँगी इसका, मैं कोशिश करूँगी। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ फिर नेक्स्ट, मतलब ये थोड़ा सा दिख रही है बिल्कुल खौल रहा है, बिल्कुल ये मतलब इसमें से बॉयल हो रहा है। तो नेक्स्ट मैं पिसी हुई इलायची पाउडर एक स्पून डाली थी, उससे आपका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और फिर यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 200 ग्राम जो दो बॉल हुआ था, यहाँ पे दो बॉल, जिस बॉल से मैं चीनी ली थी उसी बॉल से मैंने यहाँ पे दो बॉल हुआ था मेरा यहाँ पे नारियल पाउडर। ये पैकेट में आपको पिसा हुआ इजीली मिल जाएगा, शॉप से ले सकती हैं, नहीं तो फिर आपके पास अगर नारियल है तो उसके ब्लैक वाला आप गोला जो रहता है, सूखी हुई गोला, उसको आप ब्लैक वाला जो है स्किन उसका स्पून से आप उसको हटा दीजिएगा। उसके बाद इसको ग्राइंड में आप पीस भी सकती हैं इजीली, मतलब पाउडर बन जाता है घर में भी। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनता है। तो आप देख सकती हैं उसको मैं दो मिनट के लिए बस पकाई उस पर गैस पे पाउडर डाल करके, बस रेडी। बिल्कुल आपको दस मिनट टाइम लगेगा। यहाँ पे मैं एक प्लेट ली हूँ खाली, जिसमें घी मैं पहले ही लगा चुकी थी कि इजली मतलब निकल जाएगा हमारे हम बॉल से। इसको कट करूँगी ना तो अच्छा आराम से निकल जाएगा, मतलब हल्का ठंडा होने के बाद। तो यहाँ पे मैं अच्छे से उसको घी लगा करके अच्छे से स्पून से प्रेस कर दे रही हूँ। अब प्रेस करके मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ूंगी। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो इसको मैं कट करूँगी और कट करने के बाद मैं इसको फ्रिज में छोड़ दूँगी। और फिर थोड़ा सा आप अगर नहीं निकल रहा है ठंडा होने के बाद फ्रिज में छोड़ दीजिएगा एक से दो घंटे के लिए। मैं दो दो घंटे के लिए लगभग इसको छोड़ी थी, लेकिन बहुत ही जल्दी ये ठीक हो जाता है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे दो घंटे के लिए मैं फ्रिज में रखूँगी। उसके बाद अगर आपका बर्फ़ी नहीं निकल रहा है, मतलब बिल्कुल जम गया है, तो आप इसको क्या कर सकती हैं कि का इसको गैस पे रख दीजिएगा प्लेट को, और उसके बाद आप निकालिएगा, बिल्कुल ईजिली आपका ये निकल जाएगा। अगर देख लीजिए, आप अपने अकॉर्डिंग इसको शेप में काटिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, जैसा आपका इच्छा हो। मैं अपने अनुसार इसको काट रही हूँ, तो आपको जैसा इच्छा हो उस अनुसार में आप शेप में काट सकती हैं। बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी, मैक्सिमम आपका दस मिनट टाइम लगेगा। अभी रक्षाबंधन आ रहा है, किसी भी फेस्टिवल पे आप इसको बिल्कुल ईजिली और बिल्कुल सिंपल तरीके से आप बना सकती हैं। और जो भी हमारे सामान इसमें लगता है वो घर में बिल्कुल मिल जाता है, मतलब हर किसी के घर में ये रहता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल इजी तरीके से बनाना है, ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा, दस मिनट आपका टाइम लगेगा और बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस खाने में। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। अभी रक्षाबंधन में आ रहा है तो उसमें भी आप ट्राई कर सकती हैं, या फिर कभी भी आपका मूड बना सकती हैं। मैं इसको देख सकती हैं, मैं इस तरीके से इसको कट की हूँ, आप अपने इच्छे अनुसार से इसको कट कर सकती हूँ। मैं इसको दिखाऊंगी ठंडा होने के बाद भी, मैं इसको कट करके आपको निकाल के दिखाऊंगी कि देखिएगा किस तरीके से बिल्कुल निकल जाता है ईजिली, देख सकती हैं। और बहुत ही अच्छा, बहुत ही देख सकती हैं कितना अच्छा बना है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत ही यम्मी बनता है, टेस्टी। तो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया हो, पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तो देखिए बहुत ही यम्मा यम्मी बना है, तो चलिए आप लोग एंजॉय कीजिए। फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए बाय बाय।